Hello students, welcome back. Magnetic field due to current solenoid. Solenoid क्या होती है सबसे पहले हम देखते हैं। आपने कभी किसी इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट में इस तरह की शेप देखी होगी। इस तरह की शेप जो है ये सोलेनाइड कहलाती है। सोलेनाइड क्या होती है, इसके अंदर आप क्या यूज़ कर सकते हैं इसका आइए समझते हैं। सोलेनाइड सिलेंड्रिकल शेप की होती है। इसमें किसी भी सिलेंड्रिकल शेप के आप इंसुलेटर को लीजिए और इस इंसुलेटर पे अगर आप किसी भी कंडक्टर वायर्स को इस तरह से लपेट देंगे, इस तरह से लगा देंगे और इसके एक एंड को इस तरफ और एक एंड को इस तरफ ज्वाइन करके और इसमें करंट फ्लो करेंगे तो इन सब के अंदर करंट फ्लो होगी। इसी को हम सोलेनाइड कहते हैं। अब आपको पता है कि हम किसी भी वायर में अगर करंट फ्लो करते हैं तो उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड बनना चाहिए। ऐसा ही एक्सपेरिमेंट ऑर्स्टेड ने किया था। तो यहाँ से हम इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड डेवलप करने में कामयाब हो जाते हैं और इस मैग्नेटिक फील्ड का हमें जहाँ भी इस इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट में यूज़ करना हो हम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कॉपर वायर्स को एक इंसुलेटर पे लपेटा हुआ है और यहाँ पर दो टर्मिनल्स आपको नज़र आ रहे हैं। इन दो टर्मिनल्स के थ्रू हम इसका कनेक्शन कहीं भी किसी भी इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट में कर सकते हैं और यहाँ पर करंट फ्लो करते हैं तो इन सभी वायर्स के अंदर करंट फ्लो होती है और इन सब वायर में करंट फ्लो होने से इसके अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होता है और उस मैग्नेटिक फील्ड का यूज़ हम करके और इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट को चलाते हैं। तो आइए समझते हैं कि इसके अंदर जो बनता है मैग्नेटिक फील्ड वो कैसा होता है। तो इसके लिए एक एक्टिविटी हम करेंगे, जैसा हमने पहले किया था सर्कुलर के लिए, वैसी ही एक एक्टिविटी यहाँ करेंगे। हमने एक सोलेनाइड यहाँ पर रेडी की है। सोलेनाइड के लिए हमने कॉपर वायर को इस तरह से राउंड शेप देते देते और हमने काफ़ी सारे इसके टर्न्स बना के और इसको हमने लपेट लिया है। और यहाँ पर हमने नीचे जिस तरह से पहले आपने देखा था कि एक हम कार्डबोर्ड ले सकते हैं या कोई ग्लास बोर्ड ले सकते हैं या कोई प्लास्टिक का बोर्ड हमने लिया, उसके हमने इसको वर्टिकली इसको इस तरह से लपेट दिया। अब हम यहाँ पर अगर इसके ऊपर यहाँ ये जगह दिख रही है आपको, यहाँ पर अगर हम आयरन फीलिंग्स डालेंगे, यहाँ पर हम सारे पर आयरन फीलिंग इसके सरफेस पे डालेंगे तो हम देखते हैं कि उस आयरन फीलिंग्स का क्या होता है। तो हमने इसके ऊपर आयरन फीलिंग्स को देखिए, इसका एक डायग्राम आपको साइड से साइड व्यू भी दिखाया गया है कि साइड व्यू देखेंगे तो हमें ऐसी वायर नज़र आएंगी, आधी ऊपर की तरफ हैं इसके और आधी नीचे की ओर है। इसमें हमने छोटे-छोटे होल्स बना के इसको इस तरह से वाइंड किया है। अब हमने इसके ऊपर आयरन फिलिंग्स को डाला और आयरन फिलिंग डालने के बाद अगर हमने इसमें कनेक्शन करके बैटरी से इसके अंदर अगर हमने करंट फ्लो करना स्टार्ट किया तो यहाँ से करंट इस वायर से एंटर होगी और इस वायर से बाहर निकलेगी। करंट फ्लो करने पर हम क्या देखते हैं कि ये आयरन फिलिंग अपने आप को अलाइन करना स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं ये आयरन फिलिंग अपने आप को किस तरह से अलाइन कर रही हैं। अंदर आप देखें तो आयरन फिलिंग आपको ऑलमोस्ट स्ट्रेट नज़र आ रही हैं। आप ध्यान से देखिए इस डायग्राम को तो आपको नज़र आएगा कि आयरन फिलिंग अपने आप को बिल्कुल स्ट्रेट अलाइन कर रही हैं। इसको मैं थोड़ा जूम करके यहाँ दिखाऊँ आपको तो आप देख सकते हैं कि आयरन फिलिंग अंदर की ओर स्ट्रेट है। तो इससे हमें पता लगता है कि सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड जो बनता है वो स्ट्रेट बनता है। इसे हम यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड भी कहते हैं क्योंकि पूरे सोलेनाइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड लगभग एक समान रहता है और वो स्ट्रेट रहता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सोलेनाइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड जो है वो यूनिफॉर्म है। यूनिफॉर्म कैसे पता लगता है कि अगर ये लाइन सब पैरेलल्स हैं, ये देखिए ये line one number, two number, three number, four number, ये सब पैरेलल्स हैं और इक्वी स्पेस्ड हैं, यानी इनके बीच में स्पेस भी बराबर है, तो इसे हम यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। तो सोलेनाइड के अंदर almost uniform magnetic field develop हो गया है। अगर हम सोलेनाइड के बाहर की बात करें तो मैग्नेटिक फील्ड ज़ीरो ही होता है ऑलमोस्ट, क्योंकि बाहर देखिए कि ये जो बाहर यहाँ पर डायरेक्शन देखिए मैग्नेटिक फील्ड की इस तरफ है, यहाँ देखिए ध्यान से, और यहाँ से जो ये इस तरफ देखेंगे तो ये डायरेक्शन आपको यहाँ पर इस तरफ दिख रही है। ऊपर वाली डायरेक्शन क्लॉकवाइज है और नीचे वाली डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज है। जब ये मैग्नेटिक फील्ड, ये जो नीचे वाली एंटी क्लॉकवाइज मैग्नेटिक फील्ड है, देखिए अगर जब ये ऊपर जाके यहाँ पर जाएंगी तो इस मैग्नेटिक फील्ड के ये अगेंस्ट हो जाएगी। एंटी क्लॉक वाली मैग्नेटिक फील्ड और भी निकलेंगी जो कि यहाँ पर हमने शो नहीं कर रखी हैं, लेकिन इस तरह से और भी काफ़ी निकलती जाएंगी और वो जब ऊपर जाएंगी तो इसके अगेंस्ट हो जाएगी। अगेंस्ट होने से आपस में ये एक दूसरे के मैग्नेटिक फील्ड के इफेक्ट को ख़त्म करती हैं, तो बाहर मैग्नेटिक फील्ड ऑलमोस्ट ज़ीरो हो जाता है। तो सोलेनाइड का एक बेनिफिट ये भी हुआ कि इसके बाहर कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं बन पाता है और सारा मैग्नेटिक फील्ड इसके अंदर ही बनता है। तो ये था सोलेनाइड का थोड़ी सी जानकारी आपकी 10th class में। अब हम बात करें कि इसके अंदर बनने वाला जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो किस किस पे डिपेंड करेगा। तो इस पे बनने वाला मैग्नेटिक फील्ड करंट के प्रोपोर्शनल होता है, यानी जितनी ज़्यादा करंट आप इन वायर्स में फ्लो करेंगे, कौन सी वायर्स में, ये जो कॉपर वायर्स आपने लगाई थी, इन वायर्स में जितनी ज़्यादा करंट आप फ्लो करेंगे उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड बीच में बनेगा। सेकंड बात करें कि magnetic field number of turns के भी प्रोपोर्शनल होता है। नंबर ऑफ़ टर्न्स का मतलब क्या है, यहाँ पर हम देखें तो हमने यहाँ पर डबलिंग कर रखी है, ध्यान से देखिए हमने दो दो वायर्स का टर्न्स बना रखे हैं, ये देखिए सब दो दो वायर्स के टर्न्स हैं। ओके, तो यहाँ पर जितने ज़्यादा टर्न्स बनाएंगे आप, जितना क्लोज क्लोज इनको लपेटेंगे उतना मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रॉन्ग बनता है। यहाँ पर देखिए वेरी क्लोजली एक दूसरे से ये लपेटे हुए हैं, और अगर हम नंबर ऑफ़ टर्न्स यानी एक के ऊपर एक डबलिंग करेंगे, ट्रिपलिंग करेंगे तो भी हमारा मैग्नेटिक फील्ड और ज़्यादा बनता जाएगा। तो यहाँ पर ये हमने समझा कि मैग्नेटिक फील्ड बनने वाला करंट के भी प्रोपोर्शनल है और नंबर ऑफ़ टर्न्स के भी प्रोपोर्शनल होता है। आइए हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, force on current carrying conductor in magnetic field. कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर को अगर आप मैग्नेटिक फील्ड में रखें, मान लीजिए ये करंट कैरिंग कंडक्टर है और आपने इसे मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया। मैग्नेटिक फील्ड में रखने का मतलब क्या है कि आपने उसको किसी भी मैग्नेट के दो पोल्स के बीच में रख दिया। तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन अगर मैं शो करना चाहूँ तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होती है आपको पता है, नॉर्थ से साउथ की ओर होती है, और यहाँ पर इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ की ओर है। तो इस करंट कैरिंग कंडक्टर के कारण भी मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, ये आप जानते हैं कि ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, ये भी अपने चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। कैसा मैग्नेटिक फील्ड बनाता है ये भी आप जानते हैं कि सर्कुलर शेप का मैग्नेटिक फील्ड अपने चारों ओर बनाता है। की डायरेक्शन हम राइट हैंड थंब रूल से, राइट हैंड थंब रूल से फाइंड आउट करते हैं। राइट हैंड थंब रूल बताता है कि अगर आप राइट हैंड के थंब को करंट की डायरेक्शन में रखो तो आपकी मुड़ी हुई फिंगर्स, जो आपकी फिंगर्स जिस तरफ कर्व होंगी उस तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनेगा ऊपर से देखने पर, अगर आप ऊपर से अपने हाथ को देख रहे हैं तो। तो यहाँ पर अगर करंट ऊपर की ओर जा रही है, मान लीजिए करंट की डायरेक्शन आपके फर्श फ्लोर से ऊपर की ओर है, ऊपर की ओर यानी कि आपकी रूफ की तरफ है, तो बनने वाला मैग्नेटिक फील्ड अगर आप देखें और आपका हाथ आपकी आंखों के नीचे है, यानी आपके पेट के आसपास है, तो आप देखें थंब को ऊपर की ओर रूफ की तरफ करिए, क्योंकि करंट की डायरेक्शन क्या है, रूफ की ओर। और थंब को आपने रूफ पे करने के बाद अपनी फिंगर्स को देखिए किस तरफ मुड़ रही हैं, तो आप देखेंगे कि आपकी फिंगर्स अगर आप ऊपर से देख रहे हैं और हाथ आपका नीचे आपके चेस्ट की तरफ या पेट की तरफ है, तो आप देखें कि आपको एंटी क्लॉकवाइज नज़र आ रही हैं। तो इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ऊपर से देखने पर एंटी क्लॉकवाइज नज़र आएगी। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देखने वाले पर डिपेंड करती है कि आप देख कहाँ से रहे हैं। अगर हम यहाँ से देख रहे हैं तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हमें ऊपर की ओर नज़र आ रही है, हमारी आई अगर यहाँ है। अगर हमने आई नीचे की तरफ रखी, यानी कि अगर हमने यहाँ से देखा तो हमें यही डायरेक्शन क्लॉकवाइज नज़र आएगी। ये मैं आपको पहले पिछले वीडियो में समझा चुका हूँ। तो इसके कारण भी समझ आया कि करंट कैरिंग कंडक्टर भी मैग्नेट बनाता है और ऑलरेडी एक मैग्नेटिक फील्ड पहले से है। तो अब ये दोनों मैग्नेटिक फील्ड बनने के कारण इस करंट कैरिंग कंडक्टर पे एक फोर्स लगना चाहिए। हम उसी फोर्स के बारे में यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो आइए इसके लिए एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक एक्टिविटी जो आपकी बुक में दी गई है, वो एक्टिविटी क्या है कि अगर हम एक हॉर्स शू मैग्नेट लें, हॉर्स शू मैग्नेट इस तरह की होती है, यू शेप की मैग्नेट होती है, जिसमें एक पोल नॉर्थ है और एक पोल साउथ है। और अगर हम एक वायर को इस तरह से हमने हॉरिजेंटली अलाइन कर दिया है, ये वायर है, आपको अगर यहाँ पर ध्यान से आप देखेंगे तो एक वायर नज़र आ रही है, ये वायर है। मैं इसके अलग कलर के पेन को यूज़ करता हूँ, आपको वायर ताकि अच्छे से नज़र आए। ये वायर है, हमने इस वायर को इस तरह से यहाँ पर रखा हुआ है और इसको हमने ऊपर कनेक्ट किया हुआ है, यहाँ से ऊपर की ओर, यहाँ से ऐसे ऊपर की ओर कनेक्ट किया है और इसे हम एक बैटरी से जोड़ते हैं। जब हम स्विच को ऑफ रखते हैं तो हम क्या देखते हैं कि ये वायर की पोजीशन यहाँ पर है, इसको पोजीशन नंबर हम वन बोल रहे हैं। और जैसे ही हमने इसको ऑन किया तो हम क्या देखते हैं कि ये अपनी यहाँ वन नंबर पोजीशन से टू नंबर पोजीशन यानी कि इस हॉर्सशू मैग्नेट की तरफ मूव कर गया है। तो इसका ये जो मूवमेंट हो रहा है, इसका मतलब इस पे कुछ ना कुछ फोर्स लगा होगा, तभी ये मूव किया। इस प्रैक्टिकल को हमने बार-बार करके देखा तो हर बार हमें ऐसा नज़र आया कि ये अपनी नंबर वन पोजीशन से ऑन करने पर नंबर टू पोजीशन पे आ जाता है। तो इस फोर्स की डायरेक्शन कैसे फाइंड आउट करते हैं, इस फोर्स के बारे में हमें एक रूल दिया गया है जिसे हम फ्लेमिंग का right hand left hand rule बोलते हैं, जिसे हम फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल बोलते हैं, Fleming left hand rule. Left hand rule को समझने के लिए आप अपने लेफ्ट हैंड के थंब और फर्स्ट टू फिंगर्स को एक दूसरे से 90 डिग्री पर करें। जब ये तीनों एक दूसरे से 90 डिग्री पर होंगी तो यहाँ पर जो आपका थंब है वो फोर्स की डायरेक्शन को बताएगा, यहाँ पर आपकी जो फर्स्ट फिंगर है वो मैग्नेटिक फील्ड को बताएगी और यहाँ पर आपकी जो मिडल फिंगर है जिसको हम सबसे बड़ी फिंगर कहते हैं वो करंट के बारे में बताएगी। इसे याद करने के लिए आप father mother child, father mother child की तरह से याद कर सकते हैं। Thumb father, first finger mother और सबसे बड़ी फिंगर जो है मिडल फिंगर वो करंट को बताती है। तो अगर आपको मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पता हो और करंट की डायरेक्शन पता हो तो आप फोर्स की डायरेक्शन निकाल सकते हैं। जैसा कि इन प्रैक्टिकल्स में अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको एक हैंड नज़र आ रहा है, ये फोर्स की डायरेक्शन को, थंब फोर्स की डायरेक्शन को बता रहा है और फर्स्ट फिंगर आपको पता है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को बताती है और जो ये आपकी मिडल फिंगर है वो करंट की डायरेक्शन को बताती है। ओके, तो अब हम अगर समझें इसे तो देखिए जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हमेशा नॉर्थ से साउथ की तरफ होता है, तो इस मैग्नेट के अंदर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन नॉर्थ से साउथ होगी। तो आप सबसे पहले मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को सेट कीजिए, यानी कि फर्स्ट फिंगर को आप आपके रूप से फर्श की ओर नीचे की ओर सेट कीजिए। अब करंट की डायरेक्शन देखते हैं। इस वायर में करंट की डायरेक्शन ये है, ये ऑलरेडी हमारे प्रैक्टिकल के अंदर हमने कनेक्शन इसका किया है कि पॉजिटिव टर्मिनल यहाँ पर जोड़ा है हमने और नेगेटिव टर्मिनल यहाँ पर ऐड किया है बाहर। तो बैटरी इस तरह से अटैच की गई है कि बैटरी का पॉजिटिव यहाँ है, तो करंट की डायरेक्शन इसके अंदर आपकी तरफ आ रही है। ऐसा समझ लीजिए कि आपकी स्क्रीन से बाहर आपकी ओर करंट की डायरेक्शन है, तो स्क्रीन से बाहर आपकी ओर आप अपनी मिडल फिंगर को कीजिए, यानी मिडल फिंगर आपकी ओर होनी चाहिए लेफ्ट हैंड की, और आपकी फर्स्ट फिंगर फर्श की तरफ होनी चाहिए। तो आप देखेंगे कि जो फोर्स की डायरेक्शन है वो आपको किस तरफ नज़र आ रही है। तो आंसर है, अगर आप अपनी फिंगर्स को इस तरफ रखते हैं तो आपका थंब इस तरफ जा रहा होगा, यानी लेफ़्ट टू राइट जा रहा होगा। लेफ़्ट टू राइट जाने का मतलब है कि इस वायर पे लगने वाला फोर्स राइट डायरेक्शन में है, यानी राइट डायरेक्शन में है। तो यहाँ पर प्रैक्टिकल में यही हमने देखा कि जैसे ही हम स्विच को ऑन कर रहे थे, ये वायर जो है अपनी वन नंबर पोजीशन से राइट की तरफ मूव करती हुई टू नंबर पोजीशन पे आ जाती है, यानी मैग्नेट के कुछ अंदर की ओर जाने की कोशिश करती है।
पहले ये मैग्नेट से बाहर थी। तो ये इस तरह से हम किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर उस पर लगने वाले फोर्स की जानकारी ले सकते हैं। I think आपको ये फिनोमिना क्लियर हुआ होगा। ये फिनोमिना हमारे लिए बड़ा ही इम्पोर्टेंट है, जो कि हमें आगे इलेक्ट्रिक मोटर में काम आता है। तो आइए अब हम नेक्स्ट टॉपिक इलेक्ट्रिक मोटर को समझते हैं। सबसे पहले हम जानें कि इलेक्ट्रिक मोटर जो है वो क्या वर्क करती है। तो इलेक्ट्रिक मोटर जो है वो इलेक्ट्रिक वर्क को इलेक्ट्रिक वर्क को इलेक्ट्रिक वर्क को मैकेनिकल वर्क में चेंज कर देती है। मैकेनिकल वर्क में चेंज कर देती है। मैकेनिकल वर्क में चेंज कर देती है। यानी कि हम किसी भी इंस्ट्रूमेंट में अगर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करके और उससे कुछ मैकेनिकल वर्क लें, जैसा कि आप फ़ैन में देखते हैं, जो आपके घरों में फ़ैन लगे होते हैं, उसमें हम करंट फ्लो करते हैं और वहाँ पर फ़ैन मूव करने लगता है, रोटेट करने लगता है, तो वहाँ पर हमने इलेक्ट्रिकल वर्क किया, यानी उसको इलेक्ट्रिसिटी दी और हमें मैकेनिकल वर्क मिला, यानी कि फ़ैन घूमने से हमें हवा मिली। पानी की मोटर में भी ऐसा ही होता है, हम इलेक्ट्रिकल वर्क करते हैं और वो मैकेनिकल वर्क करके पानी को नीचे वाली टैंकी से ऊपर वाली टैंक में भेज देती है। ऐसा हमारे रेफ्रिजरेटर्स में, एसीज़ में और बहुत जगह पर ऐसा हमें ये फिनोमिना देखने को मिलता है। तो ये आपके सिलेबस में है इलेक्ट्रिकल मोटर। आइए हम इलेक्ट्रिकल मोटर के बारे में और थोड़ा समझते हैं कि ये कैसे काम करती है। इलेक्ट्रिकल मोटर के सबसे पहले पार्ट समझते हैं। इसके अंदर सबसे पहले मैग्नेट रहती हैं। आप किसी भी फ़ैन की वाइंडिंग को खोल के देखेंगे तो आपको उसके अंदर मैग्नेट्स नज़र आएंगी। ओके, इसके बाद इसके अंदर ये जो आर्मेचर लिखा है ये क्या है? ये कॉयल रहती है, रेक्टेंगुलर शेप की कॉयल है। कैसी शेप है ये? रेक्टेंगुलर। और ये मेटालिक वायर्स होती हैं जिनको हम बार बार टर्न करके एक दूसरे के ऊपर लपेट के इस तरह से बनाते हैं। इन वायर्स को आगे हम स्प्लिट रिंग से जोड़ते हैं। ये स्प्लिट रिंग क्या है? ये मूव करते हैं। एक देखिए वायर का एक एंड आपने एक स्प्लिट रिंग से जोड़ा हुआ है और वायर का दूसरा एंड यहाँ से देखिए कि यहाँ से ये वायर आ रही है आते आते और आपने इसको एक स्प्लिट रिंग से अटैच किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने इसे इस वायर को यहाँ से इस इसको बोलते हैं स्प्लिट रिंग्स। ओके, ये शेप इस तरह की शेप की होती हैं जिससे हमने ऑलरेडी एक वायर को अटैच किया हुआ है। और इसी तरह से हमने इस रेक्टेंगुलर कॉइल के दूसरे एंड को दूसरी स्प्लिट रिंग, ये वाली जो स्प्लिट रिंग है, इससे हमने अटैच किया होता है। ये स्प्लिट रिंग रोटेट कर सकती हैं, घूम सकती हैं। और ये स्प्लिट रिंग जो हैं वो कार्बन ब्रशेज, ये जो आपको ब्लैक कलर के नज़र आ रहे हैं, ये कार्बन ब्रशेज हैं, ये फिक्स्ड होते हैं, ये मूव नहीं करते हैं और इनसे कार्बन ब्रशेज से इनको अटैच किया होता है। और यहाँ पर हम आगे बैटरी या फिर कुछ भी इलेक्ट्रिक सर्किट लगा के यहाँ से पावर देते हैं और की का यूज़ करके पावर को ऑन ऑफ किया जा सकता है। तो ये एक जनरल इंट्रोडक्शन हुआ मोटर का। आइए हम समझते हैं कि इलेक्ट्रिकल मोटर वर्क कैसे करती है। तो यहाँ पर इस डायग्राम को थोड़ा सा हमने नंबरिंग कर लिया है। हमने इस रेक्टेंगुलर कॉइल का नाम दिया है ए बी सी डी और यहाँ पर हमने इसकी जो स्प्लिट रिंग्स थी उनको भी नाम दे दिया है। जो ए बी साइड से जुड़ी हुई वायर से ये जो वायर आ रही है इससे जुड़ी हुई स्प्लिट रिंग का नाम दिया है हमने पी। और ये देखिए ये वाली जो स्प्लिट रिंग नज़र आ रही है, मैं इसका एक अलग कलर देता हूँ आपको कि ये जो स्प्लिट रिंग नज़र आ रही है जिसे हम अभी ब्लू कलर दे रहे हैं, ओके, ये जो स्प्लिट रिंग है इसका नाम हमने दिया हुआ पी। और हमने दूसरी स्प्लिट रिंग जिसका हम ग्रीन कलर देते हैं, ये देखिए ये वाली जो ग्रीन वाली है इसका नाम दिया स्प्लिट रिंग का क्यू। ये स्प्लिट रिंग रोटेट करती है। यहाँ आप डायग्राम में देख सकते हैं कि जैसे जैसे ये कॉयल मूव करेगी, ये रेक्टेंगुलर कॉयल मूव करेगी, ये स्प्लिट रिंग भी रोटेट करेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि स्प्लिट रिंग जो P है वो X के साथ अटैच्ड है, ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और स्प्लिट रिंग Q जो है, स्प्लिट रिंग Q जो है वो ब्रश Y से अटैच्ड है। ब्रशेस के नाम हमने X और Y रखे हैं। ये हमेशा अपनी जगह पर फिक्स रहते हैं। X brush हमेशा यहीं रहेगा और Y brush हमेशा यहीं रहेगा। तो ब्रशेस के नाम हमने क्या दिए? हमने ब्रशेस के नाम दिए हैं, ब्रशेस के नाम दिए हैं X and Y। और हमने स्प्लिट रिंग के क्या नाम दिए हैं? स्प्लिट रिंग के हमने लिख देता हूँ, ब्रशेस के नाम दिए हैं X and Y and split ring के हमने नाम दिए हैं, स्प्लिट रिंग के हमने नाम दिए हैं P and Q। तो अभी P X के साथ अटैच्ड है और Q Y के साथ इस वक्त टच में है, ओके। तो हमने बाहर से एक्सटर्नल सोर्स से, आपको पता है हम यहाँ पर एक्सटर्नल सोर्स से यहाँ पर करंट फ्लो करते हैं, तो हमने करंट फ्लो किया। एक्सटर्नल सोर्स से करंट फ्लो करने पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर हम करंट की डायरेक्शन ए टू बी करते हैं, ए से बी की ओर जा रही है अगर करंट, तो फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल देखिए कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन तो हमेशा नॉर्थ से साउथ ही आने वाली है। मैं यहाँ पर अगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन आपको शो करूँ तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हमेशा नॉर्थ से साउथ की ओर इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चलेंगी।
ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस तरह से चलेंगी और यूनिफॉर्म होंगी। अब हम बात करें कि इस पे लगने वाला फोर्स, जो ए बी आर्म है, ए बी आर्म पे लगने वाला फोर्स क्या होगा। हमारे पास ए बी आर्म जो है, अगर मैं यहाँ पर एक डायग्राम अलग से बनाऊँ तो ये है हमारी ए बी आर्म, ये है ए बी आर्म। तो ए बी आर्म में अगर मैं करंट की डायरेक्शन आपको बताना चाहूँ कि करंट की डायरेक्शन क्या है, तो वो है ए से बी, यानी आपसे दूर जा रही है करंट। ठीक है, करंट आपसे दूर यानी स्क्रीन के अंदर की ओर जा रही है। और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन मैं बता ही चुका हूँ आपको कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है। तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है ये जो ग्रीन कलर से मैं शो कर रहा हूँ, नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, क्योंकि हमने नॉर्थ पोल इस तरफ लगाया है और साउथ पोल इस तरफ लगाया है, तो नॉर्थ से साउथ की ओर जाएगी। अब आपके पास अगर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, करंट की डायरेक्शन है, तो आप फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगा के नीचे डायग्राम यहाँ पर बना हुआ है, इससे आप देख सकते हैं। मैं इस डायग्राम को एक बार आपके लिए थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि आप देख पाएँ कि हम जो है वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है। तो यहाँ पर एक बार मैंने इस डायग्राम को बड़ा किया तो आप देख सकते हैं कि अगर आपने फर्स्ट फिंगर जो है आपकी, ये वाली जो फिंगर है, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में रखी, यानी कि हमने नॉर्थ से साउथ की तरफ इसको अगर रखा है, नॉर्थ से साउथ की तरफ रखा, और करंट की डायरेक्शन स्क्रीन में अंदर की ओर, ये करंट की डायरेक्शन शो हो रही है, ये हमें करंट की डायरेक्शन के बारे में बता रहे हैं कि करंट की डायरेक्शन इस तरफ है। तो करंट की डायरेक्शन इस तरफ की और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन इस तरफ है। तो देखें कि फोर्स की डायरेक्शन जो है एफ, फादर मदर चाइल्ड में एफ जो है वो नीचे की ओर होगा। तो इस डायग्राम से हमें क्या क्लियर होता है, इससे हमें क्या पता लगता है कि फोर्स की डायरेक्शन क्या आ रही है, आंसर है नीचे की ओर आ रही है। तो यहाँ पर हमने ये ग्रीन कलर से आपको जो नीचे दिखाया है फोर्स लग रहा है। तो इस आर्म पे बात करें तो ए बी आर्म पे फोर्स कहाँ लग रहा है, आंसर है नीचे की ओर लग रहा है। ऐसे ही हम सी डी आर्म पे देखना चाहें तो सी डी आर्म में करंट जो है वो ए से बी गई थी, ऐसे गई, इस तरह से मूव हुई आगे, और फिर यहाँ पर सी डी पे पहुँचते पहुँचते करंट की डायरेक्शन सी से डी की ओर हो जाती है। तो अगर मैं करंट की डायरेक्शन की बात करूं तो येलो कलर से करंट की डायरेक्शन को यहाँ शो किया गया है, यहाँ आप देख सकते हैं। तो करंट की डायरेक्शन क्या है, सी से डी की ओर है। तो अब की बार अगर हम फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगा के देखें तो हम ये पाएंगे कि जो लगने वाला फोर्स है वो ऊपर की ओर है, यानी कि सी डी आर्म पे फोर्स ऊपर की ओर लगता है। इसके लिए आप कैसे चेक कर सकते हैं, आप सबसे पहले मैग्नेटिक फील्ड को सेट कीजिए फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में, अपना लेफ्ट हैंड लीजिए और लेफ्ट हैंड में सबसे पहले मैग्नेटिक फील्ड को सेट कीजिए, यानी फर्स्ट फिंगर को आप लेफ़्ट टू राइट सेट करें, लेफ़्ट से राइट की ओर सेट करें, आपके राइट हैंड की तरफ सेट करें। अब उसके बाद करंट को आप अपनी ओर सेट करें, यानी स्क्रीन से बाहर अपनी ओर सेट करें, खुद के फेस की तरफ, सबसे बड़ी फिंगर को फेस की तरफ सेट करें, तो आप देखेंगे आपका थंब जो है ऊपर की ओर जा रहा है। तो हमने मैग्नेटिक फील्ड को राइट की तरफ किया और करंट को अपनी ओर किया, तो हम देखते हैं जो थंब है हमारा ऊपर की ओर जाता है, यानी फोर्स इसमें ऊपर की ओर लगता है। तो इन दोनों आर्म्स पे हमें पता लगा कि ए बी आर्म पे फोर्स नीचे लग रहा है और सी डी आर्म पे फोर्स ऊपर की ओर लग रहा है। तो ये फोर्स हमें क्या प्रोवाइड करता है? इस तरह का फोर्स आप लगाते हैं जनरली जब आप बाईसाइकिल चलाते हैं। बाईसाइकिल के टाइम पर आप क्या करते हैं, साइकिल के एक हैंडल को अंदर की ओर और एक हैंडल को बाहर की ओर लेके जाते हैं, तो आपकी साइकिल टर्न कर जाती है, मुड़ जाती है। इस फोर्स को हम टॉर्क बोलते हैं, इसे हम टॉर्क बोलते हैं। टॉर्क क्या होता है? टॉर्क एक ऐसा फोर्स होता है जो किसी भी चीज़ को रोटेट करने के काम आता है। टॉर्क के अंदर टॉर्क कैसे पैदा होता है कि अगर हम किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक तरफ फोर्स नीचे की तरफ लगा रहे हैं और एक तरफ फोर्स ऊपर की ओर लगा रहे हैं, तो फिर हम देखते हैं कि ये जो ऑब्जेक्ट है जो हमने यहाँ बीच में रखा था, ये ऑब्जेक्ट जो है ये रोटेट करना स्टार्ट कर देता है और ये कुछ इस तरह की नई शेप में आ जाता है। ठीक है, अगर हम इसे लगातार इस फोर्स को लगाते जाएं तो ये ऑब्जेक्ट हमारा इस तरह से मूव करता जाएगा, रोटेट करता जाएगा और ये घूम जाता है। ये फिनोमिना यहाँ पर अक्कर होता है। तो कोई भी चीज़ को हम टॉर्क देंगे तो वो रोटेशन स्टार्ट कर देगी। और टॉर्क के लिए इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेज यहाँ पर लग रहे हैं, दोनों फोर्सेज इक्वल हैं और उनका लाइन ऑफ एक्शन अपोजिट है। लाइन ऑफ एक्शन एक का डाउनवर्ड है, इसका डाउनवर्ड है और इसका अपवर्ड है, तो ये टॉर्क बनता है। टॉर्क बनने से ये जो रेक्टेंगुलर कॉइल है ए बी सी डी, ये इसके बीच में रोटेट होने लग जाती है। अब हम समझते हैं कि इन स्प्लिट रिंग्स का क्या यूज़ है। तो अब फर्स्ट डायग्राम में आपने देखा कि P जो है, स्प्लिट रिंग P कौन सी वाली, ये ब्लू वाली, ब्लू वाली वो X से अटैच्ड है, यानी ए बी एक्स से अटैच्ड है, ओके। और C D portion split ring जो कि Q से जुड़ा हुआ था वो Y से, कार्बन ब्रश Y से अटैच्ड है। अब हम जब जैसे ही ये रोटेट होगा, रोटेट होके इसकी नई पोजीशन इस तरह की कुछ आएगी, तो ए बी इधर पहुंच जाता है इस साइड में साउथ पोल की तरफ, और सी डी जो है वो नॉर्थ पोल की तरफ आ गया है। तो अब हम देखेंगे कि स्प्लिट रिंग जो पहले की क्यू जो स्प्लिट रिंग थी वो वाई से अटैच थी, वाई कार्बन ब्रश से थी, लेकिन अब वो जब क्योंकि घूम के यहाँ पर आ गई है, क्यू यहाँ पर आ गया है घूम के, तो क्यू किससे अटैच हो गया है, एक्स से अटैच हो गया है। यानी कि अब क्यू में करंट कौन देगा। तो क्यू में करंट अब की बार पहले तो दे रहा था वाई, वाई कार्बन ब्रश के थ्रू जा रहा था, इसमें करंट इस वायर के थ्रू जा रहा था, लेकिन अब कौन सा वायर इसके अंदर करंट देगा? तो आंसर है एक्स वाला वायर इसके अंदर करंट फ्लो करेगा। तो सी डी पोर्शन में अब करंट की डायरेक्शन कौन सी हो जाएगी? ये वाली हो जाएगी, यानी कि अब करंट जो है वो डी से सी जाएगी, ना कि सी से डी। पहले करंट जा रही थी सी से डी डायरेक्शन में, अब की बार ये जब सी डी घूम के इस तरफ नॉर्थ पोल की तरफ आएगा तो उसमें करंट की डायरेक्शन भी बदल जाएगी। और यहाँ पर भी ऐसा होगा, पहले करंट ए से बी जा रही थी लेकिन अब बी से ए आएगी, क्योंकि ये कौन से इसका स्प्लिट रिंग किससे अटैच हो चुका है? वाई कार्बन ब्रश से। स्प्लिट रिंग जो था जिसका नाम था पी, अब वो वाई से अटैच्ड है, यानी कि अब इस वाली वायर से अटैच्ड है, नेगेटिव वाली वायर से अटैच्ड हो गया है। और सी डी का स्प्लिट रिंग जो कि क्यू नाम था जिसका, जिस ग्रीन कलर से दिखाया था, वो अब किससे अटैच्ड हो गया है? एक्स से अटैच्ड हो गया है, यानी इस वाली वायर से अटैच्ड हो गया है पॉजिटिव वाली से। तो इसके अंदर करंट जो है अब पॉजिटिव से इस तरफ ऐसे जाएगी करंट, यानी कि सी से डी जाएगी। तो इसमें बनने वाला वापस से अब सी से अगर डी से सी जा रही है करंट, तो वापस से हम फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगाएं तो इस आर्म पे फिर नीचे की ओर ही फोर्स लगेगा और जो ये बी ए आर्म है इस पे फोर्स ऊपर की ओर लगेगा। यानी कि ये बात स्प्लिट रिंग ये काम कर रहे हैं कि जो भी इस रेक्टेंगुलर लूप की आर्म जो है वो नॉर्थ पोल की ओर आती है उस पर हमेशा फोर्स नीचे लगता है, और जो भी साउथ पोल की तरफ आर्म घूम के जाती है उस पर फोर्स ऊपर की ओर, हमेशा ऊपर की ओर फोर्स लगता है। तो फोर्स की डायरेक्शन को फिक्स रखने का काम करती हैं ये स्प्लिट रिंग और कार्बन ब्रशेस। आपको कार्बन ब्रशेस और स्प्लिट रिंग का यूज़ समझ आ गया होगा कि ये इस तरह से एक दूसरे को बार बार बदलती रहती हैं, X Q X P X Q X P X Q X P ऐसे बदलती रहेंगी, ठीक है। और ये अपने आप को बदल के और करंट की डायरेक्शन को हमेशा इस आर्म में फिक्स रखती हैं और फोर्स की डायरेक्शन को फिक्स रखती हैं नीचे की ओर, नॉर्थ पोल की ओर हमेशा जो आर्म आएगी वो नीचे की तरफ फोर्स लगेगा और साउथ पोल की तरफ जो आर्म आएगी उसमें हमेशा ऊपर की ओर फोर्स लगेगा और ये रोटेशन चलता रहेगा, ये रोटेशन लगातार फिर रुकेगा नहीं। तो अगर ये रोटेट हो गया है मैग्नेट्स के बीच में तो इससे हम आगे ब्लेड्स को जोड़ के फ़ैन बना लेते हैं और हमारा फ़ैन रोटेट हो जाता है, या फिर हम जो भी इसका यूज़ करना चाहें मैकेनिकल, इससे जो भी एनर्जी लेना चाहें, ये मैकेनिकल एनर्जी डेवलप हो गई है, एक रोटेशन स्टार्ट हो गया है। इस रोटेशन का आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, आगे फ़ैन ब्लेड्स लगा के फ़ैन बना सकते हैं या कोई भी और अन्य यूज़ कर सकते हैं। तो ये थी हमारी इलेक्ट्रिकल मोटर। I think आपको ये फिनोमिना समझ आया होगा।
अब हम आगे बढ़ते हैं इसी चैप्टर के एक टॉपिक पे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को समझने के लिए बड़ा ही एक इंटरेस्टिंग फिनोमिना है। इसको समझने के लिए सबसे पहले हम जानेंगे इनको बनाने वाले हमारे बड़े साइंटिस्ट माइकल फेराडे को। माइकल फेराडे जो थे वो एक्सपेरिमेंटल फिजिसिस्ट थे। मतलब क्या है इसका कि उनकी कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं थी, उन्होंने कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं की। वो एक शॉप पे वर्क करते थे बुक बाइंडिंग की, और वहाँ पर उन्होंने बुक्स पढ़ने का शौक़ था और वो बुक को रीड करते थे बाइंडिंग करते वक्त, और धीरे-धीरे उन बुक्स को पढ़ते पढ़ते उनकी साइंस में रुचि डेवलप हुई और उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स करने स्टार्ट किए। उनको धीरे-धीरे अपॉर्चुनिटीज़ मिलती गई, लैब्स मिलती गई और उन्होंने फिजिक्स में ऐसे बड़े-बड़े एक्सपेरिमेंट कर डाले जो आज हमें बड़े ही ज़बरदस्त रूप से काम आ रहे हैं। तो माइकल फेराडे का एक बहुत ही बड़ा योगदान है हमारी फिजिक्स में। हम इनके लिए, इनके योगदान के लिए इनके हमेशा कृतज्ञ रहेंगे। इनका सबसे बड़ा जो एक्सपेरिमेंट जो हमारे सामने हम पढ़ने वाले हैं वो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का। वो फिनोमेना क्या होता है, आइए समझते हैं। आप अगर कोई एक मैग्नेटिक बार लें, ठीक है, मैग्नेट लें यानी कि, और उसको एक, अगर आप मैग्नेटिक एक बार लें और उसको आप एक कंडक्टर वायर जिस पे ऑलरेडी हमने कोई सेल नहीं लगा रखा है, कोई बैटरी नहीं लगा रखी है, नो सेल नो बैटरी, कोई भी हमने इसको करंट देने का सिस्टम नहीं बना रखा है, तो हम क्या देखते हैं कि अगर हम इस मैग्नेट को, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन फेराडे के जो एक्सपेरिमेंट थे वो क्या थे कि इन्होंने इस मैग्नेट को इसके पास लेके गए, वो इसके पास लेके गए तो उन्होंने देखा कि नीचे जो गैल्वेनोमीटर लगा है, it should be galvanometer, galvanometer जो नीचे लगा है इसके अंदर डिफ्लेक्शन आता है। गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन, गैल्वेनोमीटर क्या होता है, गैल्वेनोमीटर क्या है कि हमें करंट के बारे में जानकारी देने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट बना हुआ है जो कि हमें करंट की जानकारी देता है कि सर्किट में करंट है या नहीं है। तो गैल्वेनोमीटर यहाँ पर अटैच्ड होता है। तो वहाँ पर इन्होंने क्या देखा कि गैल्वेनोमीटर के अंदर डिफ्लेक्शन आता है। जब हम जैसे ही नॉर्थ पोल को, देखिए यहाँ पर नॉर्थ पोल दूर है, हम थोड़ा पास लेके जाए गए तो थोड़ा सा यहाँ पर डिफ्लेक्शन आपको नीचे गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है, ये वोल्ट मीटर नहीं है, तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आया। और अगर हमने यहाँ पर इसका मूवमेंट और ज़्यादा किया तो हम देखते हैं कि गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन और भी ज़्यादा आ जाता है और ये गैल्वेनोमीटर जो है इसमें डिफ्लेक्शन मैक्सिमम दिखता है। अगर इस मैग्नेट के मूवमेंट को तेज़ तेज़ कर दें, यानी अगर हम इसको अंदर बाहर बड़े तेज़ी से लेके जाएं, यानी बड़ा फास्ट मूवमेंट कर दें, मूवमेंट को अगर हम फास्ट करते हैं तो हम क्या देखते हैं, ये डिफ्लेक्शन भी फास्ट हो जाता है। और अगर हम मूवमेंट को रोक देते हैं, अगर हम किसी जगह पर इस मूवमेंट को रोक देते हैं तो हम देखते हैं डिफ्लेक्शन जीरो हो जाता है।
तो ये एक अद्भुत घटना थी, अपने आप में एक जादू की घटना थी कि बिना किसी बैटरी के, बिना किसी हमने सोर्स के, कोई एक्सटर्नल सोर्स नहीं लगाया है, तो भी वायर के अंदर करंट कैसे बह रही है, करंट कैसे फ्लो हो रही है, इसे हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं। इस फिनोमिना को फैराडे ने नाम दिया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। ये एक चमत्कारिक घटना थी, यानी कि अगर हम किसी भी कॉयल के पास मैग्नेट का मूवमेंट करते हैं तो हमें वहाँ पर करंट नज़र आती है। एक एक्सपेरिमेंट इन्होंने और भी किया, वो क्या किया वो उसको भी समझ लेते हैं। <clears throat> उसके अंदर क्या किया कि एक दो कॉयल ली, एक कॉयल का नाम दिया प्राइमरी कॉयल, एक का नाम दिया सेकेंडरी कॉयल। जब प्राइमरी कॉयल के अंदर हम करंट फ्लो करते हैं तो सेकेंडरी कॉयल में देखिए कोई सेल नहीं है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, सेकेंडरी कॉयल में सिर्फ एक गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है। सेकेंडरी कॉयल में क्या लगा हुआ है? ओनली एक गैल्वेनोमीटर। और प्राइमरी कॉयल के अंदर तो सेल भी है, की भी है, तो प्राइमरी कॉयल में करंट फ्लो करने का सिस्टम है, लेकिन सेकेंडरी कॉयल में करंट से फ्लो करने का कोई सिस्टम नहीं है। लेकिन जब हमने यहाँ फैराडे ने क्या एक्सपेरिमेंट करके बताया कि अगर उन्होंने बताया कि अगर प्राइमरी कॉयल के अंदर करंट फ्लो करेंगे, प्राइमरी कॉयल के अंदर हम करंट फ्लो करना स्टार्ट करते हैं, जैसे ही हम की लगाते हैं तो गैल्वेनोमीटर के अंदर जैसे ही हमने देखिए की लगाई, प्लग the key की, तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आ गया। तो ये भी एक अपने आप में चमत्कारिक घटना हुई कि यहाँ पर सेकेंडरी कॉयल में कोई सेल नहीं है, कोई इसके अंदर सोर्स नहीं है, लेकिन फिर भी करंट बह रही है। तो प्राइमरी कॉयल ने क्या ऐसा कर दिया सेकेंडरी कॉयल के अंदर जिससे इसमें करंट बहने लग गई। उसी फिनोमिना को हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं। अभी हम थोड़ा समझेंगे इसके बारे में और भी। तो यहाँ पर देखें कि ये जैसे ही प्लग करते हैं की डिफ्लेक्शन आता है, लेकिन अगर की लगा के छोड़ देते हैं, प्लग करते हैं की को, जब की को लगाते हैं तो एक बार डिफ्लेक्शन आता है, लेकिन अगर हम लगा के छोड़ दें और लगातार इसमें करंट फ्लो होती रहे, मान लीजिए इसमें करंट फ्लो होती रहे लगातार, तो ये डिफ्लेक्शन बंद हो जाता है, वापस जीरो हो जाता है। सिर्फ डिफ्लेक्शन ओनली की को लगाने पर आता है। ऐसा ही ऊपर वाले प्रैक्टिकल में भी था कि मैग्नेट को मूव कर अगर आप कर रहे हो लगातार to and fro, to and fro यानी कि अंदर बाहर कर रहे हो, तब तो डिफ्लेक्शन आएगा, लेकिन अगर आपने मैग्नेट को एक जगह पर ले जाके इसके पास में रोक दिया तो डिफ्लेक्शन नहीं आएगा। यानी डिफ्लेक्शन कब आएगा? जब आप इसको लगातार टू एंड फ्रो मूव करोगे, लगातार अपने हाथ को चलाओगे आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे, तो, तो डिफ्लेक्शन आएगा। लेकिन अगर आपने मैग्नेट को एक जगह पर रोक दिया तो डिफ्लेक्शन नहीं आता। वैसे ही करंट अगर इस की को बार बार निकालोगे, लगाओगे, निकालोगे, लगाओगे, निकालोगे, लगाओगे तो डिफ्लेक्शन आएगा। ठीक है, निकालोगे लगाओगे तो डिफ्लेक्शन आएगा, लेकिन लगा के छोड़ दिया या निकाल के छोड़ दिया, यानी लगातार करंट फ्लो कर दी या लगातार करंट फ्लो नहीं की, तो डिफ्लेक्शन नहीं आएगा। तो इसका मतलब डिफ्लेक्शन किस पे डिपेंड है? डिफ्लेक्शन डिपेंड है मैग्नेटिक फील्ड में चेंज होने से।
सेकंड वायर के सेकंड कॉयल के मैग्नेटिक फील्ड में चेंज होने को। अब आपको इसको समझते हैं पहले हम कि क्या हो रहा था एक्चुअल में, कि हम मैग्नेट को, ये मैग्नेट का नॉर्थ पोल है, ये मैग्नेट का साउथ पोल है, और हम जैसे ही इसको इस कॉयल के पास में लेके जा रहे हैं, ये कॉयल है, कॉयल क्या होती है, इससे ऐसा राउंड राउंड अगर आप वायर्स को लपेट दें तो इसे हम कॉयल बोलते हैं, ठीक है। तो कॉयल के पास अगर इसको हम लेके जाते जा रहे हैं, फिर इसको दूर लेके जा रहे हैं, तो हम एक्चुअली में क्या कर रहे हैं, हम इससे आपको पता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलती हैं, ये आप जानते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस तरह से होती हैं, है ना, नॉर्थ से निकल के और कहाँ पर जाती हैं, साउथ में जाती हैं। तो इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसमें से निकल रही हैं खूब सारी, है ना। तो हम अगर इसको पास लेके जाएंगे, अगर हम नॉर्थ पोल को पास लेके जाएंगे तो आप मैग्नेटिक फील्ड इस लाइंस इसके अंदर एंटर करवा रहे हो इस कॉयल में। ये जो कॉयल आपने यहाँ लगाई थी जिसको आपने गैल्वेनोमीटर से जोड़ा था, याद आ रहा है। तो हमने अगर मैं इसको नॉर्थ पोल को पास ले जा रहा हूँ तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसमें मैं इंक्रीज़ कर रहा हूँ। अगर मैं इसको पास लेके जा रहा हूँ, मैं इसको पास लेके जा रहा हूँ तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को मैं क्या कर रहा हूँ, इस कॉयल में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को इंक्रीज़ कर रहा हूँ, ठीक है। और मैं इस, इसको अगर टू एंड फ्रो का मतलब है एक बार पास ले गया और एक बार मैं इसको दूर ले गया। अगर मैं दूर लेके जाऊंगा तो मैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को क्या कर दूंगा, डिक्रीज़ कर दूंगा, कम कर दूंगा। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को बार बार मैं बदल रहा हूँ। मैं क्या कर रहा हूँ, मैग्नेट को पास में दूर में ले जाने से मैं इसकी मैग इसकी कॉयल के अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कभी तो मैं एंटर करवाता हूँ और कभी मैं इसमें से बाहर निकाल देता हूँ। तो बार बार इसकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बदल रहा हूँ इसके अंदर। तो इस राशि को फिजिक्स में मैग्नेटिक फ्लक्स कहते हैं, मैग्नेटिक मैग्नेटिक फ्लक्स, इस राशि का नाम दिया है मैग्नेटिक फ्लक्स। मैग्नेटिक फ्लक्स क्या है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को ही बोलते हैं। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या, number of magnetic field lines कितनी ज़्यादा है उतना ही मैग्नेटिक फ्लक्स ज़्यादा है। तो हम क्या कर रहे हैं, बार बार इस कॉयल से रिलेटेड इस कॉयल के अंदर मैग्नेटिक फ्लक्स बदल रहे हैं। क्या बदल रहे हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स। मैग्नेटिक फ्लक्स क्या है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ही हैं। तो हम बार बार लाइंस को बदल रहे हैं। कैसे बदल रहे हैं, मैग्नेट को पास ले जाएंगे इसके तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इसमें बढ़ जाएंगी। जैसे ही पास लेके जाओगे मैग्नेटिक फील्ड लाइन इसमें इंक्रीज हो जाएंगी, और जैसे ही आप इसको दूर ले जाओगे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कम हो जाएंगी। तो पास ले जाओगे तो मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ जाएगा और दूर ले जाओगे तो मैग्नेटिक फ्लक्स कम हो जाएगा। तो हम मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करते हैं। क्या करते हैं इस कॉयल का, तो हम किसी भी कंडक्टर का, किसी भी कंडक्टर का आप याद कर लीजिए कि मैग्नेटिक फ्लक्स अगर बदलेंगे, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की संख्या बदलेंगे, नंबर्स बदलेंगे, तो उसके अंदर करंट डेवलप होगी। हाँ, अगर मैग्नेट को एक जगह पर ले जाके छोड़ देंगे आप फिक्स, तो फिर तो ये नंबर ऑफ लाइंस बदलेंगी नहीं, मैग्नेटिक फ्लक्स बदलेगा नहीं, तो उस उस स्थिति में करंट फ्लो नहीं होगी। ऐसा ही यहाँ पर था।
इस प्रैक्टिकल में भी लगातार देखो, जैसी आपने की लगाई तो इस वायर में क्या पैदा होगा, जैसे ही आपने यहाँ पर की लगाई तो प्राइमरी कॉइल में क्या बनेगा, मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। मैग्नेटिक फील्ड बनेगा यानी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनेगी। वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस वाली सेकंड कॉइल के अंदर एंटर होंगी जाके और इसका मैग्नेटिक फ्लक्स बदलेंगी, ठीक है। लेकिन अगर आपने की को लगातार लगाए रखा तो ये तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस तो फिक्स ही बनने वाली हैं, तो ये बार बाद में उतनी ही संख्या में इसके अंदर जाती रहेंगी, तो बदलेंगी तो नहीं। तो मैग्नेटिक फ्लक्स बदलने से रीडिंग आती है। मैग्नेटिक फ्लक्स बदलना है तो बार बार हम की को ऑन ऑफ करेंगे तो कभी ये लाइंस बनेंगी, कभी ये लाइन जीरो हो जाएंगी, कभी ये लाइन बनेगी, कभी ये लाइन जीरो हो जाएंगी। तो इस कंडीशन में बदल रहा है मैग्नेटिक फ्लक्स, है ना। तो मैग्नेटिक फ्लक्स बदलता है तो फैराडे ने बताया तभी बनती है मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फ्लक्स अगर बदलता है तभी गैल्वेनोमीटर के अंदर हमारे क्या आता है, डिफ्लेक्शन आता है। ओके, क्लियर है आपको? तो यहाँ से ये था हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। इसे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। इस घटना को बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। और इससे हुआ क्या, इससे हुआ इसके अंदर सेकेंडरी कॉइल में या फिर इस कॉइल में इसकी बात करें, इसके अंदर करंट फ्लो होने लग गई। तो इस करंट को बोलते हैं इंड्यूस्ड करंट, इंड्यूस्ड करंट, क्योंकि ये करंट थी नहीं, ये करंट तो इस मैग्नेट ने बनाई है, इस मैग्नेट ने ये करंट बनाई है, तो इस करंट को इंड्यूस किया गया है। तो इस करंट का नाम दिया गया इंड्यूस्ड करंट। कौन सी करंट है ये, इंड्यूस्ड करंट। इस फिनोमेना पे हमारा जनरेटर काम करता है। जो आप जनरेटर्स देखते हैं, एसी जनरेटर्स घरों में आप लगा हुआ देखते हैं, वो इस फिनोमेना में काम करता है। हम बार-बार उसके अंदर फ्लक्स को चेंज करते हैं कॉइल के अंदर, और कॉइल के अंदर करंट बनती है, उस करंट का यूज़ हम अपने घरों में करते हैं। वो आपके सिलेबस में था, अभी इस सेशन में नहीं है। तो हम बात करेंगे, जनरेटर की बात तो नहीं करेंगे आज ज़्यादा, तो हम सिर्फ ये फिनोमिना समझेंगे। इसी पे बेस्ड है इलेक्ट्रिक जनरेटर। ओके, जो हमारे को घरों में बिजली मिलती है वो भी ऐसे मिलती है। थर्मल प्लांट में भी यही जनरेटर लगा होता है। वहाँ पर हम बॉयलर के थ्रू टरबाइन घुमा के और वहाँ पर भी इस तरह से हम फ्लक्स को चेंज करते हैं और हमें क्या मिलती है, इलेक्ट्रिक करंट मिलती है। इसका ये डायग्राम आपकी बुक में दिया हुआ है कि कॉइल वन के अंदर करंट फ्लो करोगे, बार बार की को ऑन ऑफ करोगे तो कॉइल टू के अंदर करंट इंड्यूस्ड हो जाएगी, जिसका नाम होगा इंड्यूस्ड करंट। ओके, अब इस इंड्यूस्ड करंट को डायरेक्शन को फाइंड आउट करने के लिए एक छोटा सा रूल आपकी बुक में दिया हुआ है, Fleming left right hand rule. एक छोटा सा रूल दिया गया है, Fleming right hand rule. Right hand rule क्या है कि अगर आप अपने राइट हैंड के थंब, फर्स्ट फिंगर और मिडल फिंगर को लीजिए, तो आपकी जो फर्स्ट फिंगर है वो तो मैग्नेटिक फील्ड को जैसे लेफ्ट हैंड में दिखाती थी वैसे ही लेफ्ट हैंड राइट हैंड में भी ये मैग्नेटिक फील्ड को दिखाएंगी फर्स्ट फिंगर। और आपकी मिडल फिंगर जो सबसे बड़ी फिंगर होती है वो वहाँ पर भी करंट को दिखाती थी फादर मदर चाइल्ड में, तो वो यहाँ पर भी करंट दिखाएंगी, करंट को ही शो करेगी। करंट को कौन सी करंट है, लेकिन ये इंड्यूस्ड करंट है। कौन सी करंट है ये? इंड्यूस्ड करंट को शो करेगी। और मोशन, मोशन जो आपका फोर्स थंब जो वहाँ पर फोर्स को दिखाता था लेफ्ट हैंड रूल में, वो यहाँ पर motion of conductor, motion of conductor कि कंडक्टर को आप कैसे मोशन कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, उसको बताएगा। ठीक है, मोशन ऑफ कंडक्टर को बताता है। तो इससे आप फिनोमिना से करंट की डायरेक्शन भी फाइंड आउट कर सकते हैं। Thanks for watching the video, have a nice day, bye.